वेल्कम बैक केमेश्टी प्रेक्टिस सेशन क्वेस्चन है टेबल में किलो जूल पर मोल में सक्सेसिव आइनाजेशन इनर्जीस के आंकडों को देखते हुए निम्न में से कौन सा इलेमेंट पिरियोडिक टेबल के ग्रूप नंबर तिन में होने की सबसे अधिक संभावना है टेबल में पहले आइनाजेशन इनर्जी से छठे तक पाँच अग्यात इलेमेंट्स की सक्सेसिव आइनाजेशन इनर्जीस प्रदान करती है successive ionization energy वे मान है जो या निधारित करते हैं कि एक गैसी अवस्था elements से इलक्टोनों को लगतार निकालने के लिए कितनी उर्जा की आवश्कता होती है एक विशिष्ट element का successive ionization energies का pattern उसके परमाड़ों के electronic विन्यास को प्रकट करता है आम तर पर अधिक electronों को हटा दिये जाने पर ionization energy बढ़ जाती है positive ionize से electronों को हटाने के लिए अधिक कूर्जा की आवश्कता होती है हालाकि ionization energy में बड़ी विद्धी जो समाने विद्धी से काफी भिन्न होती है यह यह दर साती है कि electronों को नभिक के करीब वाले energy level से हटाया जा रहा है नभिक के करीब वाले electron में लक्टो इस्टेटिक का कर्शन से अधिक मजबूती से बंदे होते हैं इसलिए उन्हें हटाने के लिए अधिक उर्जा की आवश्कता होती है आई ये पांच अध्याद elements में प्रत्य के pattern पर एक नज़ाद डालते हैं ताकि उनके electronic विन्यास को प्रगट किया जा सके और यह निर्धर्प किया जा सके कि periodic table के group number 3 में कौन सा हो सकता है चौथे और पांचवे ionization energy के बीच element एक में ionization energies में सबसे महत्वण व्रिद्धी हुई है यह इंगीत करता है कि हटाये गए पहले 4 electron के समान energy level में होनी की संभावना थी और पांचवे की तुलना में अधिक सितिरूप से बंदे थे निकाले गए पांचवे electron के पहले 4 electron के तुलना में नाभिक के करीब energy level में होनी की संभावना थी इसलिए यह संभावनाई की element एक में 4 स्योजिकता electron होते हैं और यह periodic table के group number 4 में पाया जा सकता है जिसी हम group number 14 भी कर सकते हैं अगर हम D-block संक्रमन धातों की गुर्णा करते हैं तो element 2 पहली और दूसरी ionization energy के बीच सबसे मत्तपुण वृद्धी दरसाता है इसलिए यह संभावनाई की element 2 periodic table के group number 1 में इस्थित है element 3 में दूसरी और तिसरी ionization energy के बीच सबसे मत्तपुण वृद्धी हुई है यह संभावनाई की element 3 periodic table के group number 2 में हैं तीसरे और चौते ionization energies के बीच element 4 में सबसे बड़ी वृद्धी हुई है यह संभावनाई की element 4 periodic table के group number 3 या 13 में हैं लास्ट में element 5 में कोई वृद्धी नहीं हुई है जो बाकी से काफी अलग है तो यह group number 16, 17 या 18 में हो सकता है अधा periodic table के group number 3 में जिस element की होनी की अधिक संभावना है वह element 4 है Key point Group number valence electron की संख्या के अधार पर successive ionization energies में अनुमानित वृद्धी दिखाते हैं